शिलंगा के अनभोई तेज गेंद बाज लसित मलिंगा का कहना है कि अगले साल होने वाले टीटवविशकप के चलते वज सन्यास वापस ले सकते हैं मलिंगा ने मार्च में कहा था वो अस्ट्रेलिया में अगले साल ओक्टूबर नौमबर में होने वाले T20 विश्कप के बाद सन्यास ले लेंगे हाला कि अब 36 साल के मलिंगा का कहना है कि वह दो साल और खेल सकते हैं मलिंगा ने कहा कि T20 में 4 ओवर ही डालने है और मुझे लगता है कि मैं इसमें खेल सकता हूँ बतोर कप्तान मैंने दुनिया भर में इतने T20 खेले हैं कि मुझे लगता है कि दो साल और खेल सकता हूँ उन्होंने कहा है कि वह शिलंका क्रिकेट की घोशना का इंतिजार कर रहे हैं कि वह T20 विशकप में कप्तान होंगे या नहीं मलिंगा ने कहा शिलंका क्रिकेट ने कहा है कि विशकप में कप्तान रहूंगा लेकिन शिलंका में कुछ भी हो सकता है T20 क्रिकेट में 100 विकेट लेने वाले एक मातर गेंदबाज मलिंगा ने कहा कि खराप दौर से गुजर है शिलंकाई टीम को इसतिर कप्तानी की जरूरत है उन्होंने कहा कि शिलंका के पास अच्छे गेंदबाज नहीं है और टीम लगतार अच्छा खेल नहीं पा रही है मलिंगा ने कहा कि हमें एक डेड़ साल लगेंगे और तब तक सैयम रखना होगा मलिंगा ने कहा कि वाल लगतार खेल कर ही अपनी और से योगदान दे सकते हैं उन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि मैं युवाओं को कुछ दे सकता हूँ तो मुझे खेलना होगा मैं नहीं खिलूँगा तो ऐसा नहीं कर सकूँगा आपको कैसी लगी ये वीडियो हमें कमेंट सेक्षन में कमेंट करके जरूर बताइए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहें तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें अगर आप ये वीडियो यूट्यूब क्रिकेट केसरी पर देख रहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अमन यादो बंजाब केसरी दिल्ली अमन VR और उप अमन ये लन्वारा के सकते है तो हमारे चैनल केसरी दिल्ली सहास्ट करें कि अमन यादो क्तिते ह्रां आपः उप जबत neighbor and our children को सब्सक्राइब करें होलारे चैनल को सब्सक्राइब केसरी दिल्लीन है झाल झाल